सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आपके बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे दोस्तों मेरे पास कि सर एक ऐसे वीडियो बनाकर हमें समझाइए कि हम किस तरीके से अपने मोबाइल के जितने भी फ़ोन नंबर है उनको हम अपनी जीमेल आईडी पर सेव रखें। ओके, तो वैसे ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इसके बहुत सारे फायदे होते हैं यदि आप अपने सभी कॉन्टैक्ट नंबर अपनी जीमेल आईडी पर सेव रखते हैं। इसके बहुत सारे फायदे हैं, पहले मैं आपको फायदे गिनवा देता हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे कि आप ये काम कैसे कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, पहला फायदा है यदि गलती से आपका मोबाइल खो जाता है या फिर गलती से आप अपना मोबाइल जो है हार्ड रिसेट कर देते हो या फिर आप अपना मोबाइल चेंज करने वाले हो, यानी कि एक मोबाइल पुराना छोड़कर नया मोबाइल खरीदने वाले हो। ओके, तो यहाँ पर केवल आप उसमें अपने मोबाइल के अंदर अपनी गूगल मेल आईडी डालेंगे, ओके, जीमेल आईडी डालेंगे और वहीं से ही आपके सभी कॉन्टैक्ट नंबर आपके मोबाइल में आ जाएंगे। ये काम कैसे होगा वो मैं अभी आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा दोस्तों, है ना। और दोस्तों इसके साथ साथ आपको एक फायदा और मिलता है, यदि गलती से आपका कोई फ़ोन नंबर डिलीट हो जाए, ओके, या फिर आपने एक मंथ पहले कोई फ़ोन नंबर डिलीट किया था, ओके, और अब आपको उसकी ज़रूरत पड़ रही है कि यार ओहो सॉरी यार मैंने गलती से वो नंबर डिलीट कर दिया था और अब तो मुझे उस नंबर की जरूरत पड़ रही है, तो वो नंबर मैं कहाँ से लेकर आऊँ अब, है ना, मुझे तो उसके पास कॉल करना है। तो अब यहाँ पर यदि आपका वो फ़ोन नंबर गूगल के अंदर था, ओके, तो भले ही आपने वहां से डिलीट कर दिया हो, लेकिन अब आप उसको वहां से रिकवर कर सकते हो, यानी कि गलती से डिलीट किया गया फोन नंबर को भी आप वहां से रिकवर कर सकते हो। वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि हम किस तरीके से अपने मोबाइल के सभी फोन नंबर अपने जीमेल आईडी पर जो है सेव करेंगे और किस तरीके से इसको जो है यूज करेंगे। और दोस्तों ये तो मैं आपको बताने ही वाला हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों, यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबाकर ऑल प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूले, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर इस तरह की इंपॉर्टेंट चीजें लेकर आते रहते हैं जो छोटी-छोटी लेकिन बहुत ज्यादा मोटी बातें होती है। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब आप वीडियो को थोड़ा ध्यान से समझिएगा। दोस्तों वैसे तो मार्केट में बहुत से तरीके हैं जिनसे आप अपने मोबाइल के सभी फ़ोन नंबर अपने गूगल अकाउंट में सेव रख सकते हो, यानी कि जीमेल आईडी पर सेव रख सकते हो। लेकिन आपको मैं इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ, एक ऐसा मेथड बताने वाला हूँ जो बिल्कुल सिंपल मेथड है, यानी कि यदि आप बहुत ही ज़्यादा अनाड़ी हो तो भी आप इस तरीके से अपने सभी कॉन्टैक्ट को अपने मेल आईडी पर सेव कर पाएंगे, यानी कि बहुत ही ईजी और सरल तरीका बताने वाला हूँ। ओके दोस्तों, और हाँ दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना क्योंकि आपके माइंड में कुछ डाउट हो, होंगे अभी, जब जैसे जैसे आप इस वीडियो को देखेंगे तो वो सभी डाउट भी मैं वीडियो के साथ साथ ही क्लियर करता हुआ जाऊंगा। ओके, तो चलिए दोस्तों आपको करना क्या है, अब अपने प्ले स्टोर में जाना है सबसे पहले मोबाइल के। ओके, और यहाँ पर सर्च करना है प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन जिसका नाम है गूगल कॉन्टैक्ट। ओके, गूगल कॉन्टैक्ट। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि चलिए मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में बता रहा हूँ, तो यदि ये एप्लीकेशन ही डिलीट हो गई तो क्या होगा। तो दोस्तों एप्लीकेशन चाहे दस बार डिलीट हो जाएगी तो भी आपके कहीं पर कॉन्टैक्ट नहीं जाएंगे, ओके, क्योंकि ये गूगल की ही एप्लीकेशन है। जीमेल एक अलग प्रोडक्ट है और गूगल का जो कॉन्टैक्ट है वो एक अलग प्रोडक्ट है, ओके। बोलने को हम सिर्फ कह देते हैं कि मेल आईडी पर हम सेव कर रहे हैं अपने नंबर, लेकिन कायदे से वो गूगल के कॉन्टैक्ट वाले इसमें ही जो है सेव होते हैं आपके जाकर, ओके, नंबर जो भी है Phone Number आपके। तो अब आपको करना क्या है, गूगल कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। ये गूगल की ही एप्लीकेशन है, इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, यहाँ पर अब आप देखेंगे बहुत सारे मोबाइल नंबर दिखाएगा। अब आपको ये तो नहीं पता कि ये जो मोबाइल नंबर दिखा रहा है ये आपके मोबाइल के नंबर है या फिर आपके पहले से ही गलती से जो गूगल अकाउंट में सेव हो रखे हैं नंबर वो वाले हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर ऊपर के साइड टच करना है, ओके, यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए आपके सभी अकाउंट बता रहा है, जितने भी आपकी मेल आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन होगी या फिर आपके डिवाइस के जो Phone Number है वो भी, ओके। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर डिवाइस आएगा लिखा हुआ, डिवाइस वाले ऑप्शन पर जाना है। इस पर जाने के बाद अब जितने भी ये Phone Number आए हैं, ये वो Phone Number है जो आपके गूगल अकाउंट में नहीं है, यानी कि मेल आईडी पर नहीं है, ये केवल आपके मोबाइल के अंदर ही है, ओके। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे ये ऑटोमेटिक आपको बोल देगा कि आप इसका बैकअप लीजिए, ओके। तो आपको यहाँ पर बैकअप पर क्लिक करना है। अब दोस्तों बैकअप करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे वो सभी ईमेल आईडी आ जाएगी, ओके, जो आपने अपने मोबाइल के अंदर लॉगिन कर रखी है, ओके। तो आप यहाँ पर अब जिस मेल आईडी पर आप ये नंबर सेव करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि यदि मैं गलती से उसका पासवर्ड भूल गया और मैं चाहता हूँ दोनों मेल आईडी पर अपने सभी कॉन्टैक्ट नंबर सेव करना, तो उसका भी तरीका भी आपको बता दूंगा कि एक मेल आईडी से दूसरी मेल आईडी पर आप कैसे अपने सभी Phone Number को मूव करेंगे, यानी कि भेज देंगे, ओके। वो केवल एक क्लिक का काम है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आप जो है वो वाली आईडी सेलेक्ट कर लेंगे जिस पे आप चाहते हो कि मेरे सभी Phone Number जो है चले जाए, ओके। तो यहाँ पर जैसे मैंने कर ली अपनी मेल आईडी सेलेक्ट, इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आ रहा है मूविंग सिक्स नाइन्टी टू कॉन्टैक्ट, यानी कि जितने भी आपके मोबाइल के अंदर कॉन्टैक्ट है वो आपके गूगल आईडी पर भेजे जा रहे हैं, यानी कि आपकी मेल आईडी पर भेजे जा रहे हैं। तो ये कुछ देर का प्रोसेस है। चलिए जब तक मैं वीडियो को रोक देता हूँ जब तक ये एंड हो। अब दोस्तों आपने देखा जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर थे वो सभी जो है जीमेल आईडी पर मूव हो चुके हैं, यानी कि वहां पर सेव हो चुके हैं। अब ये कैसे कंफर्म करेंगे कि सभी नंबर हो चुके हैं? आप दोबारा से यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर अब आप देखेंगे जो डिवाइस वाला ऑप्शन था वो आपको नहीं मिलेगा, केवल वही ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पर जहाँ जहाँ पर आपके जो मोबाइल नंबर है वो सेव है। यहाँ पर दो मेल आईडी है, ओके, इन दो मेल आईडी पर ही मेरे नंबर सेव है। यहाँ पर ऊपर बता रहा है contact number from all account to account, okay, यानी कि दो अकाउंट में मेरे जो है कॉन्टैक्ट नंबर सेव है। अब दोस्तों बात आती है कि एक मेल आईडी से दूसरी मेल आईडी पर कैसे कॉन्टैक्ट को मूव करेंगे यदि गलती से कल हमें दूसरी आईडी का पासवर्ड भूल जाए या कुछ भी वो गायब हो जाए, ओके, उससे पहले ही जो है, है ना।
और एक क्वेश्चन हो रहा था कि यदि गलती से अब हमारे से कोई कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाएगा तो उसको रिकवर कैसे करेंगे। अब ध्यान से समझना, ओके। पहले बता देता हूँ आपको कि एक आईडी से दूसरी आईडी पर कैसे जो है कॉन्टैक्ट को मूव करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप ऊपर की साइड तीन डॉट है, इस तीन डॉट पर चले जाएंगे इस एप्लीकेशन को खोलकर। अब दोस्तों यदि गलती से एप्लीकेशन डिलीट हो जाती है तो आपको कुछ नहीं करना, दोबारा से किसी भी फोन में ये एप्लीकेशन डालनी है और अपनी ईमेल आईडी डालकर इसको लॉगिन कर लेना है, ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। अब आप यहाँ पर जाएंगे तीन डॉट पर, ओके, यहाँ पर आएगा सेलेक्ट ऑल, सेलेक्ट ऑल कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर तीन डॉट मिलेगी ऊपर की साइड, इस तीन डॉट पर जाएंगे। अब यहाँ पर पूछेगा मूव टू अनदर अकाउंट, तो मूव टू अनदर अकाउंट वाले से आप यहाँ पर दूसरे अकाउंट में उसको भेज सकते हो। यदि अकाउंट आपने नहीं डाल रखा होगा तो पहले लॉगिन कर लेना दूसरे अकाउंट से अपने मोबाइल के अंदर, वैसे यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ से मूव कर सकते हो। अब दोस्तों बात आती है यदि गलती से नंबर डिलीट हो जाए तो क्या करें। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन में आना है आपको, यहाँ पर ऊपर की साइड तीन डॉट पर जाना है इस साइड, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप थोड़ा नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अंडो चेंज। अंडो चेंज वाली सेटिंग पर जाएंगे और अंडो चेंज वाली सेटिंग में पूछेगा कि किस अकाउंट से डिलीट हुआ था नंबर, वो वाला अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे आप, ओके। और उसके बाद अब वो आपसे पूछेगा कि कितने दिन पहले का आपको रिकवर करना है नंबर, है ना। आप क्या चाहते हो कि कितने दिन पहले की जैसा ही मेरी जो है कॉन्टैक्ट लिस्ट आ जाए मेरे मोबाइल के अंदर, तो यहाँ से आप वो टाइम सेलेक्ट कर लेंगे, ओके। यहाँ पर मैनुअली आपको यदि करना है तो कस्टम वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है टाइम भर लेंगे अपना, ठीक है। उसी हिसाब से जो है आप वापस वहाँ पर चले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है अपना दोबारा से रिकवर कर सकते हो डिलीट हुए कॉन्टैक्ट को, ओके दोस्तों। अब दोस्तों यदि कल आपका मोबाइल टूट जाए या फिर फूट जाए या फिर आप एक नया मोबाइल लेने वाले हो तो अब आप क्या करेंगे, जो आपने नया मोबाइल लिया उसके प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे गूगल कॉन्टैक्ट को, ओके। और डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेंगे। अब दोस्तों जब आप इसको ओपन करेंगे अपने नए मोबाइल में तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जिस ईमेल आईडी पर आपने नंबर सेव किए थे वो ईमेल आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन होने चाहिए, ओके। अब अब यदि आपकी वो ईमेल आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन है तो फिर दोबारा से डायरेक्ट ही यहाँ पर आपको अपने सभी कॉन्टैक्ट नंबर दिखाई दे जाएंगे। अब दोस्तों इसमें एक कंडीशन और भी हो सकती है, यदि कल आपने नया सिम ऐड किया अपने मोबाइल के अंदर या फिर नए कॉन्टैक्ट ऐड किए, तो यदि अब दोबारा से आप उनको भी जो है अपनी मेल आईडी पर ऐड करना चाहते हो यानी कि सेव करना चाहते हो, फिर आपको दोबारा से यहीं जाना है, ओके। और यहाँ जाकर जो है आपको ऑप्शन मिल जाएगा, सिम के अंदर होगा तो सिम का ऑप्शन मिल जाएगा, ओके। या डिवाइस के अंदर जो नए नए नंबर ऐड करे आपने नए नए, यहाँ पर डिवाइस का ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर वो सभी ऑप्शन शो होंगे आपको जहाँ जहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट होंगे और जिनको आप जो है गूगल अकाउंट के अंदर डालना चाहते हो। फिर आपको सेम वही प्रोसेस इस्तेमाल करना है जो मैंने पीछे आपको वीडियो में बताया, यानी कि जो पुराने आपने ऐड कर रखे अपने मेल आईडी के अंदर नंबर वो तो है ही, यदि नया करना है तो फिर दोबारा से आपको ऐसे ही करना होगा जैसे मैंने आपको इस वीडियो के पीछे बताया है दोस्तों, है ना। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो मुझे जरूर बताना कमेंट करके। और दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि हम अपने चैनल पर इस तरह की वीडियो बनाते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपको कभी भी कोई गलत वीडियो नहीं सिखाई जाएगी, ना ही किसी गलत वीडियो के बारे में बताया जाएगा। केवल वो चीज़ें बताई जाएगी, वो चीज़ें सिखाई जाएंगी जो हो सकती है और जिसको आप जानना चाहते हो और जो आपके फ्यूचर में हमेशा काम आएगी। ओके, तो दोस्तों वीडियो को तो लाइक करना बनता है और एक प्यारा सा कमेंट भी आपके जो है हाथों से लिखना बनता है कमेंट सेक्शन में जाकर। ओके, तो यही था इस वीडियो में, आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।